लिवपूल समर्थक ने एंफील्ड के बाहर हमला करने के बाद दो रोमा प्रशंसकों को मड़र के प्रयास के लिए गिरफतार कर लिया रेद समर्थक तिरपव को किकफ से पहले अलबर्ट पाप के पास हमला करने के बाद जीवन के लिए लड़ना छोड़ दिया गया था लिवर्पूर्पूर प्रशंसक को गंभीर सिती में छोड़ने के बाद दो रोमा प्रशंसकों को हत्या के संदेह पर संदेह मैं गिरफ्तार किया गया था रेद समर्थक तिरपव मंगलवार की राद को चैंपिन्स लीग सेमी फाइनल से ठीक पहले अलबर्ट पाप के पास हमला टरने के बाद जीवन के लिए लड़ रहे थे रोमा प्रशंसकों के रूप में केकफ से पहले एक खन पे पहले परिशानी हुई चोह थोड़ों बैटन और बैठों की रक्षा करते हुए घर की भीड़ पर हमला करते थे आयलंड से माना जाने वाला पीडित बेहोश हो जाने के बाद वाल्टा नियूरोलोजिकल सेंटर में गंभीर सिर्की चोटों के लिए इलाज किया जा रहा है मर्ससाइट पुलिस ने 25 और 26 वर्ष की उमर के दो रोमा प्रशंसकों को गिरफतार कर लिया है पुलिस ने अप्राध हमले आकरामक हथियारों के कबजे दवाओं के कबजे आप्राधिक्षती और नशेमे और अपमान जनग सहेत अप्राधों के लिए कुल नो गिरफतारी की मुख्य अधीक्षक देवचर नौक ने कहा एक तिरपन वर्षिय व्यक्ति जिसे लिवंपूल प्रशंसक माना जाता था रोमा और लिवंपूल प्रशंसकों के बीच एक विचलन के दौरान जमीन के नज़दीक हमला किया गया था वर्तमान में वाल्टा नियूरोलोजिकल सेंट में उनकी चोटों के लिए उनका इलाज किया जा रहा है जहां उनकी हालत को गंभीर बताया गया है रोम से 25 और 26 साल की आईयो के दो पुरिश को हत्या के संदेह पर गिरफतार कर लिया गया है और उन्हें एक पुलिस स्टेशन ले जाया गया है जहां उनका जासू सो द्वारा साक्षात कार किया जाएगा उन्होंने आगे कहा जासू स्खेल से पहले आकल्स लेन पर इन्फील स्टेडियम के बाहर फ्लेरेस के उप्योग की भी जाच कर रहे हैं हम CCTV फुटेज की समीक्षा करेंगे हमारे शरीर को कैमरे की फुटेज पहने हुए होंगे और इन्में से किसी भी घटना में शामिल लोगों की पहचान करने के लिए खलाब के साथ काम करना होगा ताकि हम उन्हें अदालतों के सामने रख सके और मैं उन लोगों से अपील करता हूँ जिनके पास हम से संपर्क करने के लिए इन्में से किसी भी घटना के संबंध में कोई जानकारी है या मोबाइल फुटेज है UEFA के एक प्रवक्ता ने कहा कि यह लिवपूल FC VAS रोमा से पहले हुए विद्रोही हमले से गहराए से चौक गया था और हमारे विचार पीड़त और उसके परिवार के साथ है इस अपमान जनग हमले के अपराधियों के पास फुटपॉल में कोई जगह नहीं है और हमें भरोसा है कि यूँ नहीं अधिकारियों द्वारा अत्यदिक गंभीरता से निप्टाया जाएगा द्रिश्य हमले के बाद सड़क पर नीचे हुड्रोमा समर्थकों के गुच्छा का पीछा करते हुए घर प्रशन्सकों को ओनलाइन उभरा लिवपूल के प्रशन्सकों ने पुलिस वेंग के शीर्ष पर चढ़ने के बाद हमला किया और आज रात के यूरोपिय सेमी फाइनल के पहले चरंड से पहले फ्लेरेस जलाया एनफील्ड के बाहर सड़के भयानक प्रशन्सकों के साथ जोका रही थी जो खेल के लिए उत्साहे थी लिवपूल ने एक बयान जारी करते हुए कहा कि वे स्टेडियम के बाहर की घटना से चौक गए और चिंतित थे यह पढ़ता है हमारे विचार पहले उदाहरन में पीड़त और उसके परिवार के साथ इस बहुत ही दर्दनाक सामाए पर हैं हम उन्हें अपना पूरा समर्थन देंगे यह घटना हुई क्यूंकि क्लब अपातकालीन सेवाओं के साथ संपर्क कर रहा है और ऐसा करना जारी रखेगा लिवर्पूल एफसी सूचनाओं के लिए मार्ससाइड पुलिस की अपील के लिए गेम में उपस्थित लोगों और उपस्थित लोगों को निर्देशित करता है प्रतिद्वंद्वी प्रशंसकों के बीच संघर्ष के बाद कोब अंत के पीछे एक गंभीर घटना की रिपोर्ट सुनना पैरा मेडिक्स छेड़ थार पीड़ित का इलाज रावीवार टाइम्स फुटबॉल सन्वादाता जोनतन नौर्थ क्रॉफ्ट जिन्नोंने इस खटना को देखा नए दावा किया कि एक बुजर्ग लिवरपूल समर्थक अपनी पचास के दशक में होने के लिए कहा गया था फर्ष पर इलाज की आवशक्ता पर छोड़ दिया गया था नौर्थ क्रॉफ्ट के मुताबिक प्लेके इनुक्स पहने हुए 15 सेकंड बीस इतलियन्स के समुह को पैंड के पीछे वैनमो स्ट्रीट से बाहर आया समुह को फिर लिवपूल के प्रशंसकों का सामना करना पड़ा और कहा जाता था कि वे आक्रामक तरीके से चेंतन कर रहे थे और इशारा कर रहे थे उन्होंने कहा कि उन्होंने कुछ इतलियन्स को बेल्ट पुकड़े हुए देखा जो बुझर प्रशंसक में चले गए अंततय आदमी को हमले में जमीन पर खट-खट आया गया और कुछ अन्य लिवपूल प्रशंसकों के साथ घबराहट के बाद इतलियन्स भाग गए शुरुवात में दो पुलिस ने सड़क के बीच में शूट पोलने में मदद की लेकिन बैक अप कुछ मिनिट बात पहुँचे पुलिस ने अलबर्ट पाप के बाहर सड़क को बंद कर दिया क्यूंकि पारमेडिक से इंबुलिंस में पहुँचे लिवपूल ने पायरो टेकनिक का उप्योग करने के खिलाफ चेतावडी प्रशंसकों को एक बयान जारी किया था लेकिन ऐसा लगता है कि बहरे कानों पर गिर गया है आज रात के माच में मैंचेस्ट सिटी के खिलाफ रेड्स क्वाटर फाइनल मुकाबले से पहले चौंक आने वाले दिरिश्यों की प्रतिक्रिया में मर्स साइड पर भारी सो रक्षा उपस्थिती देखी गई लिवरपूल के प्रशंसकों ने बोतल और अन्य वस्तूओं को फेंक दिया जिसमें शहर की टीम बस में फ्लेरेस शामिल थे जो सामने की खिड़की को तोड रही थी एनफिल्ड बॉस चुर्गन क्लॉप ने प्रशंसकों से आग्रह करने से पहले आग्रह किया यह एक उतकरिष्ट क्लाब है जो अपने शानदार माहौल के लिए जाना जाता है हमें चीजों को फेंकने की जरूरत नहीं है